नमस्कार दोस्तों, Mock Test Channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मुझे काफ़ी लंबे टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी कि NISM series 8 को जो है मैं अपने वीडियो सीरीज़ में कवर करूं, क्योंकि आप लोगों में कई लोग ऐसे हैं जो कि NISM series 8 का exam देना चाहते हैं और चाहते हैं कि एक सिंपल एक्सप्लेनेशन मिल जाए सारे चैप्टर्स का, जिसे अगर आप एक बार बस देख लें तो आप इस exam को पहले अटैम्प्ट में पास कर लें। दोस्तों, अब मेरी आपसे रिक्वेस्ट केवल इतनी है कि हर वो व्यक्ति जिसको ये video से थोड़ी भी अगर मदद मिलती है तो इस video पे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस इनिशिएटिव को टोटल सपोर्ट दें, ताकि हम जल्द से जल्द जो है इस पूरे प्लेलिस्ट को कंप्लीट कर सकें और साथ ही साथ जो है हम लोग मॉक टेस्ट सीरीज़ भी निकाल सकें NISM series 8 की, जिसमें हम लोग वो सारे सवालों को आपके साथ डिस्कस करें जो कि लगातार इस exam में पूछे गए हैं। आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं Chapter 1 से। Chapter 1 का नाम है Basics of Derivatives. दोस्तों, derivatives होता क्या है? डेरिवेटिव ये बेसिकली एक कॉन्ट्रैक्ट मान सकते हैं, इसको आप एक प्रोडक्ट मान सकते हैं, बट इसको प्रोडक्ट इसलिए नहीं मान सकते क्योंकि नॉर्मली जो भी प्रोडक्ट होता है उसकी खुद की वैल्यू होती है। वहीं पे जो डेरिवेटिव एक कॉन्ट्रैक्ट इसलिए मान सकते हैं क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट की जो है खुद की कोई वैल्यू नहीं होती, बट उसके अंदर जो अंडरलाइंग एसेट होता है उसकी डेफिनेटली वैल्यू होती है। जैसे कि मान लेते हैं आपके घर का कॉन्ट्रैक्ट आप देख लीजिए, है तो कॉन्ट्रैक्ट एक पेपर ही, बट उसकी अंडरलाइंग एसेट क्या है? आपका घर, जिसकी एक वैल्यू है। तो डेरिवेटिव बेसिकली एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसकी जो है खुद की कोई वैल्यू नहीं होती, बट उसकी अंडरलाइंग एसेट जो है उसकी वैल्यू डिसाइड करती है। इसमें आप जो है कई सारे एग्जाम्पल देख सकते हैं, जैसे कि मेटल्स में आप देख लें कि गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, इन सब का जो है कमोडिटी का जो पेपर होता है वो पेपर तो भले केवल जो है एक कॉन्ट्रैक्ट जैसा है, बट उसका अंडरलाइंग एसेट जो है गोल्ड है, सिल्वर है, यानी कि गोल्ड और सिल्वर का जो आज का करंट वैल्यू है वो जो है उस पेपर का वैल्यू हो जाता है। ठीक उसी तरह से अलग-अलग टाइप की कमोडिटीज़ होती हैं, जैसे कि ऑयल हो गया, कोल हो गया, इलेक्ट्रिसिटी, शुगर, आपका जो है शेयर्स, बॉन्ड्स, फॉरेन एक्सचेंज इत्यादि। ये सभी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं डेरिवेटिव market का हिस्सा है, जिसे आज के इस चैप्टर में हम पूरा डिटेल में कवर करने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले कि हम लोग Basics of Derivatives को समझें, सबसे पहले जान लेते हैं ये डेरिवेटिव market की आखिर शुरुआत कब से हुई और क्यों ये मार्केट आज इतना इवॉल्व कर रहा है। दोस्तों, बात है ट्वेल्थ सेंचुरी की, जहाँ पे यूरोपियन ट्रेड फेयर्स हुआ करते थे, जहाँ पे बायर्स और सेलर्स जो हैं एक ही छत के नीचे एक कॉन्ट्रैक्ट में आ जाते थे, जहाँ पे ये लोग डिसाइड करते थे कि ये लोग अपनी कमोडिटीज़ को किस तरह से खरीद और बेच करेंगे। इसमें होता ये था, जो भी सेलर्स रहते थे, जो कि अपनी कमोडिटीज़ को बेचना चाहते थे, वो लोग जो हैं बायर्स से एक कॉन्ट्रैक्ट ले लेते थे, ये कहते हुए कि आज से 2 साल के बाद जो है हम लोग 200 क्विंटल जो है राइस आपको जो है डिलीवर करेंगे, इसका जो प्राइस है हम लोग आज डिसाइड कर लेते हैं इतना प्राइस रहेगा, और इस हिसाब से जो है वो कॉन्ट्रैक्ट जो है साइन करते थे, जिससे कि सेलर्स को ये फ़ायदा होता था कि उनका जो भी कमोडिटी वो लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं वो बेच पाएंगे, और बायर्स को ये फ़ायदा होता था कि अगर मान लेते हैं कि आज हम लोग इस प्राइस में इस कमोडिटी को ले रहे हैं, आज से 2 साल बाद अगर वो प्राइस जो है बढ़ जाए तो हम जो है उसमें प्रॉफिट कमा सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह का जो यूरोपियन ट्रेड फेयर में जो डेरिवेटिव मार्केट का जो है एक एग्जाम्पल देखा गया, आज भी डेरिवेटिव मार्केट कहीं ना कहीं ठीक उसी तरह से है। बट डिफरेंस केवल इतना ये आया है कि यहाँ पे जो है ट्रेड फेयर में जो है एक लोकेशन में बैठ के आपस में आमने सामने ये सब डिस्कशन होता था, आज ये जो है पूरी तरह से डिजिटलाइज हो चुका है। इसका कारण ये है कि फाइनेंशियल मार्केट जो है ग्लोबली जो है इंटीग्रेट हुआ है। आप यहाँ बैठे बैठे जान पाते हैं कि यूएस और चाइना के बीच में क्या क्या ट्रेड हुआ है। वहीं पे आपके पास आज इतनी टेक्नोलॉजी मौजूद है जिससे कि अंडरलाइंग एसेट का जो है करंट वैल्यू क्या है वो आप घर बैठे बैठे पता लगा सकें कि आज गोल्ड का जो है एक ग्राम का क्या प्राइस है, आप एक गूगल सर्च में जो है पता लगा सकते हैं। और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से कम्युनिकेशन में इतनी आसानी हुई कि ये जो भी डेरिवेटिव के जो भी ट्रांजैक्शंस होते थे उसमें अब जो है पेपर वर्क जो है बिल्कुल ना के बराबर है। और ये ट्रांजैक्शन कॉस्ट क्योंकि इतना कम हो गया है, इस वजह से जो है आप देखेंगे कि पिछले 40 वर्ष में डेरिवेटिव मार्केट में बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिला है। दोस्तों भले ही ग्लोबल लेवल में जो है पिछले 40 वर्षों में जो है डेरिवेटिव मार्केट में काफ़ी ज़्यादा उछाल देखा गया, बट हमारे देश में साल 2000 से जो है डेरिवेटिव मार्केट में सबसे ज़्यादा उछाल देखा गया। उसका कारण ये था दोस्तों कि derivatives जो है अब रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का हिस्सा बन चुका था, क्योंकि साल 1999 में एस सी आर ए एक्ट यानी फिर सिक्योरिटीज़ कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट में अब derivatives को भी जो है शामिल कर दिया गया था। कल तक ये जो एक्ट है वो केवल सिक्योरिटीज़ यानी कि स्टॉक्स और बॉन्ड्स इत्यादि को रेगुलेट करता था, अब जो है derivatives भी जो है इसका हिस्सा बन गया। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि आज भी कई सारे ट्रेडर्स हैं जो कि कभी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट नहीं करते। इसका बहुत बड़ा कारण ये है कि कोई भी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क मौजूद नहीं है। वहीं पे डेरिवेटिव मार्केट को जब रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के अंदर लाया गया तो जो इन्वेस्टर्स हैं उनका ट्रस्ट जो है इस पूरे सिस्टम में बढ़ गया और वो लोग जो हैं थोड़ा और सेफ फील करने लगे इस तरह की ट्रेडिंग में। आइए दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं प्रोडक्ट्स इन डेरिवेटिव मार्केट को समझ के। सबसे पहले मैं बात करता हूँ फॉरवर्ड्स की। फॉरवर्ड्स को जो है आप एक कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट मान सकते हैं दो पार्टीज़ के बीच में, जहाँ पे कोई ना कोई अंडरलाइंग एसेट को खरीदने या बेचने की बात हो, जहाँ पे हम एक फिक्स्ड फ्यूचर डेट बता देते हैं और एक फिक्स्ड फ्यूचर प्राइस बताते हैं जिसमें जो है हम इस तरह के ट्रांजैक्शन को करेंगे। आइए एक एग्जांपल से मैं आपको बताता हूँ। मान लेते हैं कि मैं एक जो है सेलर हूँ और आप एक जो है बायर हैं, और मैं आपसे कहता हूँ ये रहा मेरा कमोडिटी जो कि मैं आपको जो है इस पर्टिकुलर डेट पे इस पर्टिकुलर प्राइस में आपको जो है डिलीवर करूँगा। और ये जो है अब हमारे बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट है, हम और आप मिलके जो है इसे साइन कर देते हैं। तो इस कॉन्ट्रैक्ट को जो है हम लोग फॉरवर्ड कहेंगे। और यहाँ पे फॉरवर्ड की खास बात यह है दोस्तों कि अब दोनों ही हम लोग जो है कमिटेड हैं या फिर बंधे हुए हैं इस कॉन्ट्रैक्ट से कि आप दोनों को ही जो है इस ट्रांजैक्शन को ऑनर करना पड़ेगा। यानी कि अगर उस दिन जो है उस कमोडिटी का प्राइस ऊपर चला जाए या नीचे चला जाए, फिर भी जो है हम उसी प्राइस में जो है उसको बेचेंगे जिसमें हमने जो है उस कॉन्ट्रैक्ट डेट में डिसाइड किया था।
दूसरी खास बात फॉरवर्ड्स की ये है दोस्तों कि यहाँ पे जो है कहीं पे भी मार्केट का कोई रोल नहीं है, ये जो है ओवर द काउंटर कॉन्ट्रैक्ट कहलाता है। ओवर द काउंटर कॉन्ट्रैक्ट इसलिए क्योंकि हम और आप जो है एक प्राइवेट लेवल में आपस में नेगोशिएट करके इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं, हमारा जो है मार्केट से जो है इसमें कोई भी रोल नहीं है। आइए दोस्तों अब हम लोग फ्यूचर्स को समझते हैं, जहाँ पे फॉरवर्ड में इस तरह का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो दो एंटिटीज़ के बीच में प्राइवेटली हुआ था, वहीं पे फ्यूचर में जो है यही कॉन्ट्रैक्ट जो है मार्केट में होता है कि मार्केट में यानी कि जो है हम लोग आपस में आमने सामने नेगोशिएट नहीं करते, बट एक रेगुलेटेड एक्सचेंज के थ्रू जो है इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोग अब ये सारे जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के अंदर इस काम को कर रहे हैं, बट जो है प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा, सेम पर्टिकुलर डेट में सेम पर्टिकुलर टाइम पे जो है हम इस कमोडिटी को एक एग्जैक्ट सेम प्राइस पे जो है बेचेंगे या ख़रीदेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट बिल्कुल सेम है, बस केवल इतना फ़र्क ये आया है कि यहाँ पे जो है जो भी ट्रांजैक्शन हो रहा है वो मार्केट या फिर एक रेगुलेटरी एक्सचेंज के अंदर हो रहा है और इसलिए हम लोग इसको जो है फ्यूचर्स कहते हैं। आइए दोस्तों अब हम लोग ऑप्शंस को समझते हैं। ऑप्शंस को समझना बहुत ही आसान है, एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। मान लेते हैं दोस्तों कि आप लोग जो है एक घर खरीदने जाते हैं। अब एक घर खरीदने के लिए आपको पता है कि 80 लाख रुपीज़ का एक घर है। अब आप जो है उसको ख़रीदने के लिए एक एडवांस टोकन अमाउंट पे करते हैं और ये जो टोकन अमाउंट जो है आप जैसे ही पे करते हैं वो आपको जो है एक पेपर दे देते हैं कि हमने जो है टोकन अमाउंट ले लिया है आपसे और आपको ये जो घर है इतने पर्टिकुलर डेट को 80 लाख रुपीज़ में जो है देने का वादा करते हैं। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उसे हम लोग ऑप्शन कहेंगे। अब इसे ऑप्शन क्यों कहेंगे और क्यों ये फ्यूचर से अलग है, आइए समझते हैं। दोस्तों इसमें होता यह है कि अब भी आपके पास ऑप्शन है, क्योंकि आपने पास जो है आपने घर अभी भी ख़रीदा नहीं है, आपने जो है बाकी का जो 79 लाख रुपीस दिया नहीं है, बट आपके पास अभी भी राइट है कि आप बाकी का 79 लाख रुपीस दे के उसी प्रॉपर्टी को जो है 80 लाख में खरीद सकते हैं। वहीं पे आपके पास एक ऑप्शन ये भी है कि आप वो जो 1 लाख रुपीस है उसको भूल जाएं और इस प्रॉपर्टी को ना ही खरीदें। तो दोस्तों इसे जो है ऑप्शंस कहेंगे। इसमें जो है आपके ऊपर क्या कोई ऑब्लिगेशन है? नहीं, आपके पास जो है चॉइस है, आपके पास ऑप्शन है कि आप जो है उस प्रॉपर्टी को उस दाम पे खरीदना चाहते हैं या नहीं। वहीं पे दोस्तों क्या सेलर के पास कोई ऑप्शन है? जी नहीं। होना यह है कि अगर मान लेते हैं कि आपने उस कॉन्ट्रैक्ट को जो है फॉलो किया, बाकी के 79 लाख रुपीस दिए, तो वो चाहते ना चाहते हुए भी उस प्रॉपर्टी को उसे 80 लाख में ही आपको देना पड़ेगा, भले ही उस प्रॉपर्टी का उस समय का जो कीमत है 1 करोड़ के ऊपर ही क्यों ना हो। वहीं पे अगर आपने जो है 79 लाख रुपीस नहीं दिया तो जो है उसको आपको वो प्रॉपर्टी देने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस एग्जाम्पल से फ्यूचर और ऑप्शंस के बीच में क्या डिफरेंस है वो समझ में आया होगा, क्योंकि अगर यही एग्जाम्पल मैं फ्यूचर्स को मैं कंसिडर करूं तो मैं यहाँ पे जो है कॉन्ट्रैक्ट में आता हूँ जहाँ मैं कहता हूँ कि इस पर्टिकुलर डेट में जो 79 लाख रुपीस का जो टोटल अमाउंट है मैं पर्टिकुलर डेट में आपको देकर रहूँगा और इस प्रॉपर्टी को मैं ले। वहीं पे ऑप्शंस में अब मेरे पास जो है चॉइस है कि मैं जो है बाकी का अमाउंट दूँ तो ही मैं प्रॉपर्टी खरीद पाऊँगा। अगर मेरे को उस दिन लगता है कि नहीं यार प्रॉपर्टी जो है उतनी काम की नहीं है तो मैं जो है बाकी का अमाउंट नहीं दूंगा।
दोस्तों, जैसे कि हम लोगों ने इस एग्जाम्पल में कहीं पे टोकन अमाउंट की बात की, ठीक उसी तरह से ऑप्शंस ट्रेडिंग में हम लोग इसे जो है प्रीमियम कहते हैं कि हम एक प्रीमियम अमाउंट देते हैं जिससे कि हम लोग को जो है ऑप्शंस के राइट मिल जाए कि हम उस पर्टिकुलर डेट में अगर चाहें तो उस प्रोडक्ट को जो है उस पर्टिकुलर प्राइस में जो है खरीद या बेच सकते हैं। आइए दोस्तों, अब हम लोग स्वैप क्या होता है ये समझते हैं। जैसा कि आपने देखा कि फॉरवर्ड में हम लोग एक एग्रीमेंट में आते हैं कि एक पर्टिकुलर डेट में पर्टिकुलर प्राइस में जो है हम एक ट्रांजैक्शन को कैरी आउट करेंगे। अब होता यह है कि इस तरह के कई सारे ट्रांजैक्शंस दो एंटिटीज़ के बीच में लगातार होते रहते हैं। तो इस तरह के ट्रांजैक्शंस को जो है हम लोग स्वैप कहते हैं, जहाँ पे दो पार्टीज़ मिलके एक एग्रीमेंट में आ जाती है कि हम लोग इस तरह से जो है आगे के कैश फ्लो करेंगे, यानी कि इस महीने के इस तारीख को जो है मैं आपको जो है इतना अमाउंट में ये इतना प्रोडक्ट खरीदूंगा, उसके अगले महीने की इतनी तारीख को जो है मैं आपसे इतने अमाउंट में इतना प्रोडक्ट खरीदूंगा। तो इस तरह के जो एग्रीमेंट्स का एक जो सीरीज़ दो पार्टीज़ के बीच में चालू हो जाता है उसको हम लोग जो है स्वैप कहते हैं। इसको जो है आप ब्रॉडली अगर माने तो एक सीरीज़ ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स को आप जो है स्वैप कह सकते हैं। दोस्तों, अब तक जो आपने समझा ये सारे जो हैं डेरिवेटिव मार्केट के प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि फॉरवर्ड्स, फ्यूचर्स, ऑप्शंस और स्वैप्स। आइए अब हम समझते हैं कि इस मार्केट में पार्टिसिपेट कौन करता है, कौन-कौन से मार्केट पार्टिसिपेंट्स इसमें मौजूद होते हैं। दोस्तों, मार्केट पार्टिसिपेंट्स में सबसे पहले नाम आएगा हेडजर्स का। हेडजर्स यानी वो लोग जो कि अपने रिस्क को जो है कम करना चाहते हैं डेरिवेटिव मार्केट की मदद से। इसमें दोस्तों कॉरपोरेशंस आते हैं, इन्वेस्टिंग इंस्टीट्यूशंस और बैंक सभी आते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो एक्सपोजर है मार्केट का कुछ इस तरह का रहता है कि कुछ भी फिक्स नहीं है, सब वेरिएबल है। इंटरेस्ट रेट देख लो वो वेरी करता है, शेयर की वैल्यू वेरी करती है, बॉन्ड के प्राइस देख लो, करेंसी एक्सचेंज रेट्स देख लो, ये सभी चीज़ें में जो है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस देखने को मिलता है। और जहाँ फ्लक्चुएशंस ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पर रिस्क मौजूद होता है। और हम ये चाहते हैं कि हम जो है छोटा सा प्रीमियम अमाउंट दें और उस रिस्क को जो है किसी और को कैरी करने दें। तो यहाँ पे डेरिवेटिव मार्केट की मदद से बैंक्स और ये जो भी इन्वेस्टिंग इंस्टीट्यूशंस हैं वो अपने रिस्क को मिनिमाइज़ करती हैं, अपने रिस्क को किसी और के ऊपर ट्रांसफ़र करके। वहीं पे दूसरे साइड में आते हैं स्पेकुलेटर्स और ट्रेडर्स। स्पेकुलेटर्स और ट्रेडर्स जो है बिल्कुल आपके शेयर मार्केट के ट्रेडर जैसे ही होते हैं, जो कि कहीं ना कहीं फ्यूचर मूवमेंट्स को प्रेडिक्ट करने में लगे रहते हैं कि ये जो कमोडिटी है इसका प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, और इस हिसाब से जो है वो लोग डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स में पोजीशंस लेते हैं। अब इस तरह से जब भी वो पोजीशन लेते हैं तो उनको हो सकता है कि कोई भी कमोडिटी है वो जो कि आगे जाके महंगी होने वाली है वो सस्ते दाम में मिल जाए, या फिर आगे जाके जो सस्ती होने वाली है वो महंगे दाम में मिल जाए। तो वो इस तरह से जो है अपने पोजीशंस को जो है डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में रखते हैं ताकि वो जो है प्रॉफिट कमा सकें। डेफिनेटली रिस्की रहता है स्पेकुलेटर्स के लिए ये मार्केट।
नेक्स्ट आते हैं आर्बिट्रेजर्स। आर्बिट्रेजर्स जो है बेसिकली कहीं ना कहीं दो मार्केट के बीच में जो प्राइस डिफरेंस होता है एक ही कमोडिटी पर, उसको जो है एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते हैं। मान लेते हैं गोल्ड जो है एक मार्केट में जो है थोड़ा सस्ते दाम में मिल रहा है, दूसरे मार्केट में जो है थोड़े महंगे दाम में मिल रहा है। तो वो क्या करेंगे कि जो सस्ते एरिया से जो है कमोडिटी को ख़रीद लेंगे और महंगे एरिया में साइमल्टेनियसली बेचने का भी अरेंजमेंट करके रखेंगे। तो इस तरह से दोस्तों वो लोग जो है प्रॉफिट जनरेट करते हैं। पर जाहिर सी बात है दोस्तों कि अगर दो मार्केट में प्राइस डिफरेंस है और इस तरह के आर्बिट्रेजर्स अगर बीच में मौजूद हैं तो बहुत ही जल्द जो है दोनों मार्केट की जो प्राइस गैप है वो जो है कम हो जाएगी और एक जैसी हो जाएगी। बट वो जब होने के बीच का जो टाइम इंटरवल होता है उसमें जो है आर्बिट्रेजर्स इस तरह के जो है डील्स रखते हैं जिसमें कि वो लोग एक जगह से जो कि ख़रीद के दूसरी जगह पे बेच के प्रॉफिट कमा लेते हैं। आइए दोस्तों मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ कि कौन-कौन से टाइप ऑफ डेरिवेटिव मार्केट होते हैं। डेरिवेटिव मार्केट दोस्तों दो टाइप के होते हैं, एक होता है ओटीसी डेरिवेटिव मार्केट और दूसरा होता है exchange traded contract. OTC derivative market को जो है आप लेस रेगुलेटेड मार्केट मान सकते हैं क्योंकि यहाँ पे जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है वो आपकी मदद करने के लिए नहीं आते। और यही कारण है दोस्तों कि जो एंटिटीज़ ओटीसी डेरिवेटिव मार्केट में प्ले करती हैं वो बहुत बड़ी एंटिटीज़ होती हैं जो कि बड़ा-बड़ा रिस्क लेने के लिए रेडी रहती हैं, जैसे कि bank, financial institution, sophisticated market participant जैसे कि हेज फंड्स हो गए, कॉर्पोरेशंस हो गई या कोई एच एन आई पर्सन। अभी एच एन आई पर्सनस जो हैं इतने केपेबल होते हैं कि उनके पास कैपिटल इतना रहता है कि अगर आगे जाके कोई प्रॉब्लम भी आए तो वो जो है खुद जो है उससे डील कर पाते हैं। और इसीलिए ओटीसी डेरिवेटिव मार्केट में वो लोग रोल प्ले करते हैं क्योंकि यहाँ पे जब वो लोग जो है इस तरह के ट्रांजैक्शंस करते हैं तो अपने जो भी डीलिंग होती है उसको काफ़ी स्पेसिफिक रख पाते हैं। वो अपने हिसाब से जो जो है दो पार्टीज़ मिलके जो है एक समझौते पे आ पाती हैं और वहाँ पे ट्रांजैक्शंस की वैल्यू भी बड़ी रहती है। वहीं पे दोस्तों जो एक्सचेंज ट्रेडेड कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो काफ़ी स्टैंडर्डाइज होते हैं। नॉर्मली जो रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं वो कहीं ना कहीं एक्सचेंज ट्रेडेड कॉन्ट्रैक्ट्स में ही आते हैं। यहाँ पे जो है एक ऑर्गेनाइज एक्सचेंज होता है, एक तरह का ऑक्शन प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पे जो भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं वो एनोनिमस है, हमें खुद नहीं पता कि हम किससे खरीद रहे हैं किससे बेच रहे हैं। और जो भी पूरा क्लियरिंग का काम है वो क्लियरिंग हाउस और क्लियरिंग कॉर्पोरेट संभालती है, जिससे हमें जो है कंप्लीट जो है भरोसा हो कि हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो होकर रहेगा। आइए दोस्तों अब हम लोग समझते हैं कि डेरिवेटिव मार्केट का क्या सिग्निफिकेंस है, इससे हम लोग को क्या-क्या फ़ायदा हुआ। डेरिवेटिव मार्केट का सबसे बड़ा सिग्निफिकेंस है प्राइस डिस्कवरी में, कि आज इतने सारे ट्रेड होते हैं कि आज हम पता लगा पाते हैं कि एक पर्टिकुलर कमोडिटी का एक्चुअल प्राइस क्या चल रहा है, एक्चुअल वैल्यूएशन क्या चल रहा है। दूसरा दोस्तों डेरिवेटिव मार्केट की मदद से कई सारी एंटिटीज़ जो कि अपने आप को रिस्क से बचाना चाहती थी इस फ्लक्चुएशन के, उसे जो है एक ऐसा मौका मिल जाता है जहाँ पे वो अपने रिस्क को जो है अन्य पार्टिसिपेंट्स की ओर जो है ट्रांसफ़र कर सके और वो पार्टिसिपेंट्स को मौका मिल जाता है कि इस तरह से रिस्क को लेकर प्रॉफिट कमा सकें। तो कहीं ना कहीं बैंक्स और बाकी जो एंटिटीज़ हैं जो कि थोड़ा सेफ प्ले करना चाहती हैं वो अपने रिस्क को जो है, जो हाई रिस्क लेने वाले जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनकी तरफ ट्रांसफ़र कर देती है।
तीसरा दोस्तों, डेरिवेटिव मार्केट का फ़ायदा ये हुआ कि कई सारे जो ट्रेड्स हुआ करते थे वो अनऑर्गेनाइज मार्केट में हुआ करते थे कि राइस का क्या दाम चल रहा है, गोल्ड का क्या दाम चल रहा है, ये हम और आप नहीं बैठ के पता लगा पाते थे। बट क्योंकि अब जो है डेरिवेटिव मार्केट हो चुका है तो ये जो भी शिफ्ट आप देखेंगे कि सारे के सारा जो भी डाटा है वो अब अनऑर्गेनाइज मार्केट तक सीमित नहीं रहा है। अब हम और आप भी घर बैठ के जो है इसके प्राइसेस जो है स्पेकुलेट कर पाते हैं, क्योंकि जो शिफ्ट हुआ है वो ट्रेड का अनऑर्गेनाइज मार्केट से अब ऑर्गेनाइज मार्केट की तरफ हो गया है। दोस्तों, इससे पहले कि हम लोग डेरिवेटिव मार्केट को इन डेप्थ में समझें, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे मार्केट के रिस्क हैं जो कि एक डेरिवेटिव में पार्टिसिपेंट फेस करता है। दोस्तों, इसमें सबसे पहला होता है counter party risk. Counter party risk को आप जो है डिफ़ॉल्ट बाय काउंटर पार्टी भी कह सकते हैं। मान लेते हैं दो लोगों के बीच में जो है एक ट्रेड का जो है प्रॉमिस होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, और सामने वाला जो है उस प्रॉमिस को ब्रेक कर दे या डिफ़ॉल्ट कर दे, तो उसे हम लोग जो है काउंटर पार्टी रिस्क कहेंगे। नेक्स्ट होता है दोस्तों प्राइस रिस्क। कि आप सभी जानते हैं कि जब भी आप डेरिवेटिव में ट्रेडिंग करते हैं तो आप कुछ स्पेकुलेशन लेके चलते हैं, आप सोचते हैं कि इस कमोडिटी का जो प्राइस है वो ऊपर जाएगा, और पता चला कि जो उस टाइम पे उस कमोडिटी का प्राइस जो है काफ़ी नीचे गिर गया, तो वहाँ पे जो है आप लॉस जो है फेस कर सकते हैं और भारी लॉस फेस कर सकते हैं, क्योंकि कमोडिटी के प्राइस जो है हो सकता है भारी मात्रा में जो है नीचे गिर जाए। नेक्स्ट होता है दोस्तों लिक्विडिटी रिस्क। लिक्विडिटी रिस्क को जो आप एक तरफ से ये मान सकते हैं कि आप जो है एक सामान बेचना तो चाहते हैं बट खरीदार जो है उसके लिए रेडी नहीं है। मान लेते हैं आप एक कमोडिटी बेचना चाहते हैं, आपके पास जो है पाँच हज़ार की क्वांटिटी में मौजूद है, बट पाँच हज़ार की क्वांटिटी में कोई भी खरीदने वाला रेडी नहीं है, तो वहाँ पे जो है आप लिक्विडिटी रिस्क फेस करते हैं। नेक्स्ट होता है ऑपरेशनल रिस्क, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये जो है हम लोग कमोडिटी की बात कर रहे हैं तो हो सकता है वहाँ पे कोई फ्रॉड हो, जो है डॉक्यूमेंटेशन उस कमोडिटी के बराबर ना हो, तो ये जो भी चीज़ें होती हैं इन सब का जो है रिस्क हर एक एक पार्टिसिपेंट जो कि डेरिवेटिव मार्केट में खेल रहा होता है उसको फेस करना पड़ता है। और यही कारण है दोस्तों कि अगर ऐसा कोई पार्टिसिपेंट है जिसके पास रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, कैपिटल उतना नहीं है, ट्रेडिंग का ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं रखता या फिर जो है रिस्क ज़्यादा नहीं ले सकता, उसके लिए बेहतर है कि दोस्तों कि वो डेरिवेटिव मार्केट में ना ही खेले। दोस्तों, क्योंकि इस तरह के रिस्क जो है डेरिवेटिव मार्केट में मौजूद हैं और यही कारण है कि हर एक मार्केट पार्टिसिपेंट जो कि डेरिवेटिव में ट्रेड करना चाहता है उसको जो है ब्रोकर एक मॉडल रिस्क डिस्क्लोजर डॉक्यूमेंट देता है और उसे साइन करने के बाद ही वो डेरिवेटिव में ट्रेड कर पाता है। मॉडल रिस्क डिस्क्लोजर डॉक्यूमेंट जो है एक्सचेंजेस के मेंबर्स द्वारा इशू किया जाता है, जहाँ पे कई सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहती है इक्विटीज़, फ्यूचर्स और ऑप्शंस में ट्रेडिंग के संबंधित, जिससे कि जो भी पार्टिसिपेंट इसमें जो है खेलता है उसको जो है पहले से ही उसमें मौजूद रिस्क के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको चैप्टर का एक्सप्लेनेशन समझ आया होगा। अगर दोस्तों आपको चैप्टर का एक्सप्लेनेशन समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में जाके ओके काली लिख दीजिए, जिससे कि मैं समझ जाऊं कि आपको जो है चैप्टर का एक्सप्लेनेशन समझ आया है और ताकि मैं जो है और भी आगे के जो है चैप्टर के वीडियोस निकाल सकूं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगले चैप्टर के वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।